मध्य प्रदेश की साफर विधान सभा चुनाब के 18 दिन पहले कॉंगरिस आला कमान ने दिल्ली में आगामी रण नीती तैयार के जानी को लेकर मंगलबार को प्रदेश के बड़े निताओं की एक महत्मिपूर बैठक बलाई है जिसमें पूर्व मुक्मंतरी कबलनाथ और द दोरान समझते 230 उम्मीद बारों के नमांकन जमा होने के बाद आगे की जीत सुनिश्चित किये जाने के प्लान पर में चर्चकी जागी टिकट बड़वारे के बाद जहां चिटपुट विरोध हो रहा है बहां पर डेमेज कंट्रॉल के लिए बात की जाएगी बताने की PCC चीफ कबनाथ की मौजूदगी में दिगवजा सिंग और सुर्जेबाला प्रदेश में तैरण नीती के हिसाब से चुनावी कामकाज होनी की बात कह चुके हैं इसी के चलते रहाल गांधी ने प्रदेश के तीन बड़े निताओं को दिल्ली बलाया है और अभी चुनाव के कॉंग्रेश की मीडिया की एजनसी भी हायर होनी है जिसके प्रचार प्रशार का काम समय से हो सकेगा इस पर भी बैठेक में चर्चा होनी है